Hello, welcome back to the channel दोस्तों। मैं आज बनाने जा रही हूँ mix veg paratha और ये बनने वाला है लेफ़्ट ओवर वेजिटेबल्स से। मैं ले रही हूँ भाई एक बाउल आटा, इससे करीब दस पराठे बनके तैयार हो जाते हैं और बारीक कटे हुए प्याज और हरी मिर्ची मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। लेफ़्ट ओवर में मेरे पास में है तुरई की सब्ज़ी और मिक्स दाल। तो इसके अंदर ऑलरेडी गार्लिक है, इस वजह से मैं इसमें अलग से ऐड नहीं कर रही, अदरवाइज़ छोटी छोटी कतरन मैं गार्लिक की भी इसमें ऐड करती। तो अब इसके अंदर मैं दाल ऐड कर रही हूँ। और दोस्तों इसके अंदर बिल्कुल भी हम लोग ऊपर से पानी नहीं डालेंगे, ये डो कम्प्लीटली यही सब्जियों के साथ ही प्रिपेयर होगा। अब इसमें एक पिंच अजवाइन ऐड कर दिया है, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नमक, एक चम्मच के आसपास सफ़ेद तिल और एक चम्मच के आसपास कसूरी मेथी। इन सबको हम लोग अच्छे से मिक्स करके और एक डो प्रिपेयर करेंगे। ध्यान रखिएगा डो जो है वो बिल्कुल सॉफ्ट प्रिपेयर होना चाहिए है। अब चलिए इसकी पूड़ी बना लेते हैं हम लोग। तो इस पूड़ी को ना आप चाहे धनिए की चटनी के साथ सर्व कीजिए, अचार के साथ या चाय के साथ। मैं इसे बूंदी के रायते के साथ सर्व करने वाली हूँ और यकीन मानिए ये टिफ़िन में आप अगर देंगे ना हस्बैंड या बच्चों को तो चार घंटे बाद भी ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं होने वाला है। बहुत ही सॉफ्ट मुलायम सा ये पराठा रहेगा। कुछ लोग इसे पूड़ी भी कहते हैं। और अच्छे से सेकने के बाद ही इसके ऊपर ऑयल अप्लाई कीजिए ताकि ऑयल है ना वो आटा एब्जॉर्ब नहीं करेगा और बहुत ही बेहतरीन सी लो ऑयल की पूड़ी बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगी। ये देखिए मेरे तवे के ऊपर बिल्कुल भी ऑयल नहीं छूटा है क्योंकि मैंने बहुत ही लिमिटेड सा इसके अंदर ऑयल यूज़ किया था। तो मेरी प्लेट तो रेडी है mix veg paratha और बूंदी के रायते के साथ में। आपको कैसा लगा आज का ये रेसिपी वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और अगर अभी तक चैनल को बिना सब्सक्रिप्शन के देख रहे हैं काइंडली सब्सक्राइब, मुझे अच्छा लगेगा, मोटिवेशन मिलेगा। मिलती हूँ फिर से, बाय बाय।